जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर लूसेंट के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। ये अपनी जो है लूसेंट की सीरीज दूसरी शुरू हो चुकी है, 500 प्रश्न वाली क्वेश्चन, यहाँ पर 500 प्रश्न है। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आज का यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, आज का फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा है। वह देश बताना है कौन सा वह देश है जिसकी भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा है, तो बांग्लादेश आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। तो यहाँ पर आपके लिए देखिए दक्षिण भारत की पूछा है, दक्षिण भारत की, तो दक्षिण भारत की में यहाँ पर आ जाएगा अनाईमुडी। अनाईमुडी जो है यह दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर कि किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है। तो जो कश्मीर घाटी है यह दो पर्वत की श्रेणियों के मध्य स्थित है, बृहत हिमालय और पीर पंजाल। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है कि भारत की एक राजस्थान, तमिलनाडु, महाराष्ट्र और कर्नाटक राज्यों को उनके भौगोलिक क्षेत्र के घटते क्रम में व्यवस्थित करना है। तो यहाँ पर घटते क्रम में व्यवस्थित करना है तो सबसे पहले आपका आ जाएगा राजस्थान, फिर आ जाएगा आपका महाराष्ट्र, फिर आपका आ जाएगा कर्नाटक और फिर आएगा तमिलनाडु। ये जो है घटते क्रम में इस प्रकार इनको जो है क्रम में व्यवस्थित किया है। भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है? देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है, तो बैरन द्वीप आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है पुष्प कृषि, रेशम उत्पादन, मत्स्य पालन और बागवानी में से कौन एक भारत में नीली क्रांति से संबंधित है। नीली क्रांति से संबंधित क्या है? नीली क्रांति से संबंधित है मत्स्य पालन। मत्स्य पालन याद रखिए। अगला क्वेश्चन क्या है कि भारत और पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा एक उदाहरण है, तो किसका उदाहरण है? अध्यारोपित सीमा का। अध्यारोपित सीमा का यह एक उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है हुद हुद चक्रवात से भारत का अग्रलिखित में से कौन सा तटीय क्षेत्र प्रभावित हुआ था? तो वह तटीय क्षेत्र कौन सा था? आंध्र प्रदेश तट। आंध्र प्रदेश तट जो था इस चक्रवात से बहुत प्रभावित हुआ। अगला क्वेश्चन है कि चंबल नदी पर कौन सा जलाशय बना है? तो जो चंबल नदी है इस पर राणा प्रताप सागर, राणा राणा प्रताप सागर जो जलाशय है वह चंबल नदी पर बना हुआ है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है भारत में कोलकाता, कोच्चि को जिसको कोचिन बोलते हैं, मुंबई और विशाखापट्टनम में से कहाँ सबसे बड़ा पोत प्रांगण है? तो पोत प्रांगण सबसे बड़ा जो है वह है कोच्चि में। कहाँ पर? कोच्चि, याद रखिए कोच्चि आपका राइट आंसर। यहाँ पर सबसे बड़ा क्या है? पोत प्रांगण है। अगला क्वेश्चन है कि भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। मणिकरण जो विद्युत संयंत्र है यह किस राज्य में है? तो यह हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है मध्य प्रदेश की उत्खात भूमि परिणाम है, तो यह जो परिणाम है अवनलिका अपरदन का, किसका परिणाम है? अवनलिका अपरदन आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि भारत में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कब की गई थी? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार ये एग्जाम क्वेश्चन पूछा जा चुका है। उन्नीस सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है साइलेंट वैली परियोजना किस राज्य में है? साइलेंट वैली परियोजना बताना है। साइलेंट वैली प्रोजेक्ट जो है केरल राज्य में है। कहाँ पर? केरल, याद रखिए केरल आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है, तो किससे किसको जोड़ती है? भारत की स्वर्णिम जो चतुर्भुज परियोजना है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कलकत्ता को जोड़ती है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर मूल, फल, कंद और शकलकंद से में से आलू क्या है? आलू बताना है, आलू क्या है? फल है, फूल है, फल है, मूल है, कंद है, शकलकंद है, तो कंद आपका सही आंसर है, आलू एक कंद है। अगला क्वेश्चन है कौन सी गैस नोबल गैस कहलाती है? तो नोबल गैस जो कहलाती है वह कहलाती हीलियम। हीलियम जो गैस है यह नोबल गैस कहलाती है। मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि है, सभी के लिए पता है कौन सी है सबसे बड़ी ग्रंथि मानव शरीर में, वह है यकृत। यकृत आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है स्तनधारियों में श्वसन होता है, तो स्तनधारियों में जो श्वसन होता है वह फुफ्फुस द्वारा यानी कि फेफड़ों द्वारा, फेफड़ों द्वारा स्तनधारियों में श्वसन होता है। सिरका का रासायनिक नाम बताना है, क्वेश्चन नंबर 20 का सही आंसर यहाँ पर सिरका का रासायनिक नाम है एसिटिक अम्ल। एसिटिक अम्ल आपका राइट आंसर। मायोपिया किस अंग का दोष है? मायोपिया जो है यह किस अंग का दोष है? तो नेत्र आपका यहाँ पर सही आंसर है, नेत्र। अगला क्वेश्चन क्या है? कैलोरी, किलो कैलोरी, कूल, जूल और बाट में से कौन सी एक ऊष्मा की इकाई नहीं है? देखिए ऊष्मा की इकाई नहीं है तो बाट जो है आपका, बाट यह ऊष्मा की इकाई नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि साधारण बैरोमीटर में कौन सा या कौन से द्रव्य प्रयोग होते हैं? तो कौन से द्रव्य प्रयोग होता है? तो पारा आपका यहाँ पर सही आंसर है, पारा जो होता है इसमें प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर चौबीसवां क्वेश्चन, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और यूरेनियम में से कौन सा एक जीवाश्म ईंधन नहीं है? देखिए जीवाश्म ईंधन नहीं पूछा है तो नहीं में आपका आ जाएगा यूरेनियम। यूरेनियम जो है, यूरेनियम यह क्या है? जीवाश्म ईंधन नहीं है। क्वेश्चन नंबर पच्चीसवा है कि कोयला, नाभिकीय ऊर्जा, पेट्रोल और सौर ऊर्जा में से कौन सा ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है? तो ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत यहाँ पर पूछा है तो सौर ऊर्जा आपका सही आंसर होगा। सौर ऊर्जा जो है यह नवीकरणीय स्रोत माना जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो मध्य प्रदेश में पंचवर्षीय योजना का विधिवत एवं वास्तविक शुभारंभ माना जाता है। मध्य प्रदेश में पूछा है तो मध्य प्रदेश में माना जाता है 11 नवंबर 1956 से। 11 नवंबर 1956 से मध्य प्रदेश में पंचवर्षीय योजना का विधिवत एवं वास्तविक शुभारंभ माना जाता है।
अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर 27 यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है कि मोनोसेकेराइड और डाइसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड इनमें से स्टार्च क्या है? स्टार्च बताना है, स्टार्च क्या है? तो स्टार्च जो है वह क्या है? पॉलीसेकेराइड आपका यहाँ पर सही आंसर है, पॉलीसेकेराइड राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आती हैं, क्या आते हैं? प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं हरित हरित पादप, हरित पादप आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि दुग्ध के निर्जमीकरण, दुग्ध के निर्जलीकरण, दुग्ध के किण्वन और दुग्ध के आसवन में से पाश्चुरीकरण किससे संबंधित है? तो जो पाश्चुरीकरण है यह संबंधित है दुग्ध के निर्जर्मीकरण से यह जो है पाश्चुरी संबंधित है। अगला क्वेश्चन क्या है? ओजोन क्षेत्र का कारण है, तो ओजोन क्षेत्र का क्या कारण है? ओजोन क्षेत्र का यहाँ पर कारण बताना है, तो किलो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्लोरोफ्लू ओरो क्लोरोफ्लू ओरोकार्बन आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि किस पर्यावरणविद को जल पुरुष के नाम से जाना जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल पुरुष के नाम से जाना जाता है, किसको जाना जाता है? राजेंद्र सिंह। राजेंद्र सिंह आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन है? चिपको आंदोलन ये कई बार क्वेश्चन जो है आपका एग्जाम में पूछा गया है। चिपको आंदोलन के जो प्रणेता हैं वह हैं सुंदरलाल बहुगुणा। सुंदरलाल बहुगुणा आपका यहाँ पर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तैंतीस की भारतीय सर्वेक्षण विभाग संस्था क्या पर्यावरण से संबंधित है? तो जो भारतीय सर्वेक्षण विभाग संस्था है यह क्या पर्यावरण से संबंधित है? तो नहीं, यह पर्यावरण से संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम जो लागू किया गया था भारत में वह उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर, याद रखिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, किस राज्य में वर्ष 2011 की जनगणना में सबसे कम जन घनत्व दर्ज किया गया? तो देखिए 2011 की जनगणना में बताना है, 2011 की जनगणना में तो यह जो है सबसे कम जनघनत्व जो है दर्ज किया गया था अरुणाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छत्तीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, क्या है, अक्टूबर 2015 में ई सहयोग योजना किस विभाग द्वारा प्रारंभ की गई थी? ई सहयोग योजना जो है यह प्रारंभ की गई थी आयकर आयकर विभाग द्वारा। आयकर विभाग इनकम टैक्स आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, अगला क्वेश्चन पूछा गया है आपका कि अपनी भारत यात्रा के दौरान फेसबुक का संस्थापक मार्क जुकरबर्ग ने किस ऐतिहासिक इमारत को देखा था? तो वह अपनी यात्रा के दौरान उन्होंने देखा था ताजमहल को। ताजमहल आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अड़तीस।
नवंबर 2015 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ था, कहाँ पर हुआ था यह बताना है। ये भी आपका जो है बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। 2015 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो हुआ था वह हुआ था कहाँ पर? वह हुआ था अंटालिया तुर्की में। अगला क्वेश्चन है क्या है, रूस, ब्रिटेन, स्पेन, कनाडा में से कौन सा एक देश जी एट का सदस्य नहीं है? देखिए नहीं पूछा है जी एट का सदस्य नहीं है तो वह देश है कौन सा है? वह देश वह है स्पेन। स्पेन आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है, देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है the killer instinct का लेखक कौन है? तो इसके लेखक पूछा है ओपी सबरवाल आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्या है, I N S Viraat, I N S Sindhurakshak, I N S Rajali और I N S Vikram Vikrant में से कौन सी एक भारतीय नौसेना की पनडुब्बी है? तो भारतीय नौसेना की पनडुब्बी बताना है। ये चार आपके विकल्प टाइप के दिए गए हैं, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है I N S Sindhu रक्षक आपका यहाँ पर सही आंसर है। यह जो है भारत की नौसेना की पनडुब्बी है। अगला क्वेश्चन भारतीय नौसेना की पनडुब्बी है। यह अगला क्वेश्चन क्या है, ब्राजील, रूस, दक्षिण अफ्रीका और कनाडा में से कौन सा देशों में से एक नहीं है? तो क्या है इसका सही आंसर? आपका राइट आंसर है यहाँ पर कनाडा। कनाडा आपका यहाँ पर सही आंसर है, जिन्हें नवंबर 2015 में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया था। देखिए 2015 में नियुक्त किया गया था तो किन को नियुक्त किया गया था? तो सुबीर सुबीर गोकर्ण जो है आपका सही आंसर है, इनको नियुक्त किया गया था अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में कार्यकारी निदेशक के रूप में। अगला क्वेश्चन है 2017 का शूटिंग विश्व कप किस देश में हुआ? तो यह जो हुआ है यह कहाँ पर हुआ है? यह भारत में। भारत आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45 की भारत है में किस राष्ट्रीय नेता की स्मृति में उनके जन्म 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 दिवस पर राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है? ये क्वेश्चन आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है किन के जन्मदिन पर? सरदार वल्लभ भाई पटेल की। सरदार वल्लभ भाई पटेल आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, किस संस्था को पिंजरे में बंद तोता कहा गया है? ये भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पिंजरे में बंद तोता कहा गया है तो वह संस्था है केंद्रीय जांच आयोग। केंद्रीय जांच आयोग यानी कि सीबीआई। सीबीआई राइट आंसर। अगला क्वेश्चन क्या है कि मध्य प्रदेश लघु उद्योग निगम की स्थापना की गई थी। मध्य प्रदेश लघु जो निगम है, उद्योग निगम है, लघु उद्योग निगम निगम इसकी 1961 में स्थापना की गई थी। आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है अड़तालीसवां कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित हुआ था? तो यह जो पारित हुआ था यह 2005 में यह पारित हुआ था, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है कि गोल्ड एक्सपोर्ट प्रमोशन पार्क कहाँ पर स्थित है? गोल्ड एक्सपोर्ट प्रमोशन पार्क जो है यह इंदौर में है। कहाँ पर है? इंदौर में, मध्य प्रदेश के इंदौर में है। अगला क्वेश्चन क्या है, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की जनसंख्या है। तो देखिए यहाँ पर आपसे 2011 की जनगणना के अनुसार बताना है। 2011 की जनगणना के अनुसार बात करें तो दो सात दशमलव दो करोड़ आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। तो इस प्रकार है अपना जो है आज के वीडियो में बस इतना ही। यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन अपन ने यहाँ पर 50 क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। कैसा लगा वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोगों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।